हेलो दोस्तो आज हम आपको गुड्डु धनुवा सर के डारेक्टर और प्रोडूसर केरेर के बारे में बताएंगे 1992 में राज कनवर की मूवी आई दिवाना इस मूवी के प्रोडूसर थे बुड्डु धनुवा इस मूवी का बजट 3.50 लाक रहा भारत में कमाई 7.30 लाक हुई पुर दुनिया में इस मूवी ने 14 करोड कमाई इसके साथ है मूवी सूपरेट रही बुड्डु धनुवा ने 1994 में आई मूवी एलान से अपने डारेक्टर केरिल की सुरुवा की थी इस मूवी का बजट 2.00 रहा भारत में कमाई 5.00 करोड हुई पुर दुनिया में इस मूवी ने 9.00 करोड कमाई इसके साथ है मूवी हिट रही 1995 में गुड्डु धनुवा की मूवी आई गुंड़ा राज इस मूवी का बजट 4.00 करोड रहा भारत में कमाई 5.00 करोड हुई पुर दुनिया में इस मूवी ने 8.00 करोड कमाई इसके साथ है मूवी फिलोप रही 1996 में गुड्डु धनुवा की मूवी आई तू चोर में सिपाई इस मूवी का बजट 5.00 करोड रहा भारत में कमाई 7.00 करोड हुई पुर दुनिया में इस मूवी ने 11.00 करोड कमाई इसके साथ है मूवी बिलो एवरेज रही 1997 में गुड्डु धनुवा की मूवी आई कफला तून इस मूवी का बजट 5.00 करोड रहा भारत में कमाई 6.00 करोड हुई पुर दुनिया में इस मूवी ने 10.00 करोड कमाई इसके साथ है मूवी फिलोप रही इसी साल डारेक्टर असरानी की उडान मूवी आई इस मूवी के पूड्डु धनुवा इस मूवी का बजट 4.00 करोड रहा भारत में कमाई 1.00 करोड हुई पुर दुनिया में इस मूवी ने 2.00 करोड कमाई इसके साथ है मूवी डियाश्टर रही इसी साल बुड्डु धनुवा की साथवी मूवी आई जिद्दी इस मूवी का बजट 7.00 करोड रहा भारत में कमाई 18.00 करोड हुई पुर दुनिया में इस मूवी ने 32.00 करोड कमाई इसके साथ है मूवी सूपर ही रही 1998 में बुड्डु धनुवा की मूवी आई सलाख है इस मूवी का बजट 9.00 करोड रहा भारत में कमाई 9.00 करोड हुई पुर दुनिया में इस मूवी ने 16.00 करोड कमाई इसके साथ है मूवी फिलोप रही सन 2000 में बुड्डु धनुवा की मूवी आई बिच्चू इस मूवी का बजट 7.00 करोड रहा भारत में कमाई 10.00 करोड हुई पुर दुनिया में इस मूवी ने 18.00 करोड कमाई इसके जाथ है मूवी एवरेज रही 2002 में बुड्डु धनुवा की मूवी आई 23.00 मार्च 1931 सहीद इस मूवी का बजट 20.00 करोड रहा भारत में कमाई 7.00 करोड हुई पुर दुनिया में इस मूवी ने 14.00 करोड कमाई इसके साथ है मूवी डियाश्टर रही 2003 में बुड्डु धनुवा की मूवी आई हवा इस मूवी का बजट 3.00 करोड रहा भारत में कमाई 3.00 करोड पिचत तल्ला कुई पुर दुनिया में इस मूवी ने 5.00 करोड कमाई इसके साथ है मूवी बिलो एवरेज रही इसी साल बुड्डु धनुवा की मूवी आई जाल इस मूवी का बजट 12.00 करोड रहा भारत में कमाई 7.00 करोड हुई पुर दुनिया में इस मूवी ने 11.00 करोड कमाई इसके साथ है मूवी फिलो प्रही 2004 में बुड्डु धनुवा की मूवी आई किस्मत इस मूवी का बजट 7 करोड रहा भारत में कमाई 4 करोड हुई फुरु दुनिया में इस मूवी ने 8 करोड कमाई इसके साथ हैं मूवी डियास्टर रही 2005 में डारेक्टर आशू तर्खा की मूवी आई इस मूवी के प्रोडुसर बुड्डु धनुवा थे इस मूवी का बजट 4 करोड रहा भारत में कमाई 2 करोड हुई फुरु दुनिया में इस मूवी ने 4 करोड कमाई इसके साथ हैं मूवी डियास्टर रही इसी साल डारेक्टर अजबिन चौदरी की मूवी आई इस मूवी के प्रोडुसर थे इस मूवी का बजट 2 करोड रहा भारत में कमाई 37 लाक हुई फुरु दुनिया में इस मूवी ने 13 लाक कमाई इसके साथ है मूवी ड्याश्टर रही दोयर साथ में बुड्डु धनुवा की मूवी आई इस मूवी का बजट 8 करोड रहा भारत में कमाई 4 करोड हुई पूर दुनिया में इस मूवी ने 7 करोड कमाई इसके साथ है मूवी ड्याश्टर रही 2011 में गुड्डु धनुवा की मूवी आई The Line of Punjab इस मूवी ने पूरु दुनिया में कमाई की 5 करोड इसके साथ हैं मूवी फिलोप रही इसी साल गुड्डु धनुवा की मूवी आई गुलाबी इस मूवी के लिड कास्ट में बिन आप्टे, पाकी हेकडे, सचिन सामिल थे और कलेक्शन के साथ से यह मूवी दियाश्टर रही दोयार पंदरे में बुड्डु धनुवा की मूवी आई रमता जोगी इस मूवी के लिड कास्ट में दीपु सिद्दू, रोनिका सिंग, राउल देय, अनिल गुरोवर, सामिल थे इस मूवी का बजट 50 लग रहा, पुर दुनिया में इस मूवी ने 1,65,000 कमाई इसके साथ हैं मूवी दियाश्टर रही दोस्तो आपको गुड्डू धनुवा सरका डारेक्टर और प्रोडूसर केरियर कैसा लगा और आने वाली वीडियो किस डारेक्टर पर चाहिए कमेंट में बताएं और साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें पिलिए दोस्तो थेंक्यू